निर्देश, शुद्धम विकल्पम चित्वा रिक्त स्थानानि पूरयत। शुद्ध विकल्प चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। अर्थात यहाँ कुछ रिक्त स्थान के शब्द दिए जाएँगे, प्रश्न दिए जाएँगे और उनमें एक से अधिक विकल्प आपको दिए जाएँगे। उनमें से जो विकल्प सही है उसका चयन करके आपको लिखना है। प्रश्न है, खलस्य धनम रिक्त स्थान भवति। और फिर मंजूषा में दिया हुआ है मदाय, मदेन, मदम, ये तीन शब्द दिए हुए हैं। इन तीन शब्दों से मदाय, मदेन, मदम, इन तीन शब्दों से रिक्त स्थान की पूर्ति करनी है। प्रश्न है, खलस्य धनम रिक्त स्थान भवति। खल का अर्थात दुष्ट का धन खाली स्थान के लिए होता है। किसके लिए होता है? मदाय मद के लिए, मदेन मतलब मद से, और मदम मतलब मद को। ये इसका हिंदी भावार्थ होगा। उत्तर क्या होगा? बिल्कुल सही, इसका उत्तर होगा मदाय। तो उत्तर आपको केवल मदाय बस नहीं लिखना है, क्या करना है आपको? आपको पूरे प्रश्न की भाषा में उत्तर देना है, आपको पूरा लिखना है। क्या लिखना है? खलस्य धनम मदाय भवति। और अब मदाय जो है इसको आप क्या करेंगे, इसको आपको रेखांकित करना है। जैसे आपको यहाँ पर भिन्न वर्ण वाला दिख रहा है, ऐसा आपको करना है, मोटे अक्षरों में लिखना है इसको। तो इस तरह से पूरे वाक्य में इसका उत्तर आपको देना है। चलिए अगला प्रश्न है, विद्यार्थिनः सुखम रिक्त स्थान। फिर तीन विकल्प हैं। विकल्प है अस्ति, नास्ति, संति। इन तीन विकल्पों से रिक्त स्थान की पूर्ति करनी है। विद्यार्थिनः सुखम, विद्यार्थी को सुख, अस्ति का मतलब होता है, नास्ति मतलब नहीं है, और संति मतलब हैं। अर्थात विद्यार्थी को सुख क्या, अस्ति नास्ति संति, कौन सा सही होगा? तो नास्ति नहीं है। विद्यार्थिनः सुखम नास्ति, उसको रेखांकित कर दीजिए, भिन्न वर्ण वाला दिख रहा है आपको, ऐसा पूरे वाक्य में उत्तर लिखना है। चलिए अगला प्रश्न है हमारा। पहले देखिए, रिक्त स्थान आवश्यक नहीं कि अंत, वाक्य के अंत में दिया जाए, हो सकता है कभी मध्य में दिया जाए, हो सकता है कभी प्रारंभ में दिया जाए। अभी आप देख रहे हैं प्रारंभ में ही रिक्त स्थान दे दिया गया है। तो रिक्त स्थान पुरुषः परीक्ष्यते, अर्थात पुरुष परीक्षा किया जाता है, पुरुष की परीक्षा की जाती है। चत्वारः चार, चतस्रीभिः या चतुर्भिः, तो क्या उत्तर होगा? यहाँ पर उत्तर होगा चतुर्भिः। चतुर्भिः पुरुषः परीक्ष्यते। चार प्रकार से पुरुष की परीक्षा ली जाती है। यथा कनकम परीक्षते चतुर्भिः तथैव पुरुषस्य परीक्षा भी चतुर्भिः भवति। अर्थात जिस तरह से सोने की परीक्षा चार प्रकार से ली जाती है, उसी उन्हीं चार प्रकारों से, वैसे ही चार प्रकारों से पुरुष की भी परीक्षा ली जाती है। तो उत्तर होगा चतुर्भिः। तो चतुर्भिः पुरुषः परीक्ष्यते। हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, यत्र वृद्धाः न सन्ति रिक्त स्थान सभा नास्ति। यत्र वृद्धाः न सन्ति, जहां वृद्ध नहीं है, फिर रिक्त स्थान सभा नास्ति, वह सभा सभा नहीं है। सह का प्रयोग जो है वह पुल्लिंग में होता है, सा का प्रयोग वह, सा का अर्थ होता है वह स्त्रीलिंग में होता है, और तत् का मतलब होता है वह, और इसका प्रयोग होता है पुल्लिंग में। तीन शब्द दिए हैं, सह, सा और तत्, तीनों का तात्पर्य होता है वह। सह का तात्पर्य पुल्लिंग, सा का तात्पर्य स्त्रीलिंग और तत् का तात्पर्य नपुंसकलिंग में। तो उत्तर कौन सा होगा? किसके लिए प्रयुक्त किया जा रहा है? सभा जो कहा जा रहा है इसके लिए। तो सभा का लिंग क्या है आपको देखना है, वह पुल्लिंग है, स्त्रीलिंग है कि नपुंसकलिंग है? कौन सा लिंग है? वह स्त्रीलिंग है। इसलिए स्त्रीलिंग का सर्वनाम जो पद है उसका प्रयोग यहाँ होना चाहिए। कौन सा होगा? बिल्कुल सही, सा। तो उत्तर लिखेंगे, यत्र वृद्धाः न सन्ति सा सभा नास्ति। तो सा को आप रेखांकित कर दीजिए, पूरे वाक्य को लिखिए और सा को रेखांकित कर दीजिए इस तरह से। चलिए आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, सर्वम सत्ये रिक्त स्थान। फिर तीन शब्द दिए हैं, प्रतिष्ठितम, प्रतिष्ठितः, प्रतिष्ठितानि। तो सर्वम सत्य, सब कुछ सत्य में, प्रतिष्ठितम प्रतिष्ठित है, प्रतिष्ठितः इसका भी तात्पर्य प्रतिष्ठित है, और प्रतिष्ठितानि प्रतिष्ठित हैं। तो उत्तर क्या होगा? सर्वे सर्वम सत्यम प्रतिष्ठितम। क्यों? क्योंकि सत्य जो है यह नपुंसकलिंग का शब्द है, इसलिए नपुंसकलिंग वाचक प्रतिष्ठितम यह शब्द है, यह उत्तर होगा। तो प्रतिष्ठितम को क्या करेंगे आप? पूरे वाक्य में लिखिए पहले सर्वम सत्य प्रतिष्ठितम, फिर प्रतिष्ठितम को रेखांकित कर दीजिए। तो इस तरह से जो रिक्त स्थान संबंधित जो अभ्यास हैं उनको आप इस तरह से कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला अभ्यास है, अगला अभ्यास है तालिका मनुसृत्य पदानि रचयत।
अर्थात तालिका का अनुसरण करते हुए पदों की रचना कीजिए। अर्थात यहाँ अभी एक तालिका दिया जाएगा, उन तालिका में एक उदाहरण भी दिया जाएगा आपको। तालिका में क्या क्या दिया गया देखते हैं। पहले पहले लिखा है शब्द, फिर एक वचनम, फिर द्विवचनम, फिर बहुवचनम और विभक्ति। ये चीजें दी हुई हैं। अब इनकी पूर्ति कैसे करना है, आइए एक उदाहरण पहले देखते हैं। शब्द दिया हुआ है क्षमा, क्षमा शब्द दिया हुआ है और विभक्ति में कहा गया है प्रथमा। तो क्षमा शब्द है, इसकी प्रथमा विभक्ति का एक वचन, द्विवचन और बहुवचन इस तालिका में हमको लिखना है। तो क्षमा शब्द का प्रथम विभक्ति का रूप होता है क्षमा, क्षमे, क्षमा। तो जिस तरह से अभी हमने क्षमा शब्द का प्रथम विभक्ति का रूप एक वचन, द्विवचन और बहुवचन में लिखा, इसी तरह से अब जो दूसरे अन्य शब्द दिए जाएंगे उन शब्दों की पूर्ति इसी तरह से हमें करनी है। तो अगला शब्द है तरु। तरु शब्द है और लिखना क्या है, विभक्ति में देखिए, विभक्ति में लिखा है द्वितीया, तो इसकी द्वितीया विभक्ति हमको लिखना है। तो तरु शब्द द्वितीय विभक्ति में रूप क्या होगा, जैसे गुरु का होता है गुरु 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 गुरुम गुरु गुरुण। हाँ, तरु शब्द का प्रथम विभक्ति क्या होता है, तरु तरु तरवह। जैसे गुरु गुरु गुरवह होता है, उसी तरह से तरु का क्या हो जाएगा, तरुह तरु तरवह। फिर द्वितीय विभक्ति में रूप बनता है तरुम तरु तरुण। तो यहाँ क्या लिखेंगे, यहाँ पूछा गया है द्वितीय विभक्ति, तो तरु शब्द एक वचन में लिखेंगे तरुम, द्विवचन में लिखेंगे तरु, बहुवचन में लिखेंगे तरुण। तो इस तरह से हम इसकी पूर्ति करते जाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला शब्द है सभा। कौन सी विभक्ति लिखनी है, विभक्ति प्रकरण में देखिए, विभक्ति में क्या लिखा है, तृतीया। तो सभा शब्द की तृतीया विभक्ति लिखना है, शेष को नहीं लिखना है, ध्यान दीजिएगा, सभी विभक्तियों को नहीं लिखना है, जो विभक्ति पूछा जा रहा है केवल उसको लिखना है। परीक्षाओं में जो जिस विभक्ति को पूछा जाए, जिस वचन वचन को पूछा जाए, केवल उसको ही हमें लिखना होता है। तो सभा शब्द दिया है और इसकी तृतीय विभक्ति लिखने के लिए कहा गया। तो सभा शब्द का तृतीय विभक्ति लिखिए। तो सभा शब्द का तृतीय विभक्ति क्या होता है, जैसे लता, लता का रूप जैसे बनता है लतया लताभ्याम लता भी, इसी तरह से सभा शब्द का रूप बनेगा। क्या बनेगा, सभया सभाभ्याम सभा भी है। हो गया, बस ऐसा ही करते जाना है। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है सत्य। सत्य का क्या लिखना है, सत्य का लिखना है हमें चतुर्थी विभक्ति।
तो जैसे फल का चतुर्थी विभक्ति होता है, फलाय फलाभ्याम फलेभ्यः। इसी तरह से सत्य का चतुर्थी विभक्ति क्या होगा? सत्याय सत्याभ्याम सत्येभ्यः। केवल इतना लिखना है हमें, अधिक नहीं लिखना है, बस। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला शब्द है बंधु। बंधु का क्या लिखना है? बंधु का लिखना है हमें पंचमी विभक्ति। तो पंचमी, बंधु शब्द का पंचमी विभक्ति लिखना है। जैसे गुरु का पंचमी विभक्ति होता है गुरोह गुरुभ्याम गुरुभ्यः, इसी तरह से बंधु शब्द का पंचमी हमको लिखना है। ध्यान दीजिएगा, सभी शब्दों के रूप याद करने की आवश्यकता नहीं होती है। शब्दों रूपों की बात करते हैं तो उसमें जैसे अकारांत है तो अकारांत का एक आप याद कर लीजिए, उसके अनुसार से जितने अकारांत वाले शब्द होते हैं, हो सकता है आपका नाम भी है तो उसका भी रूप वो इस तरह से बनेगा। आप सभी को अपने अपने नाम का शब्द रूप चलाना आना चाहिए। जैसे मेरा नाम है लूनेस, तो लूनेसः लूनेसौ लूनेसा, जैसे बालक का रूप बनता है, बालक अकारांत है। उसी तरह से मेरा नाम है लूनेस, तो इसका मेरा भी नाम में क्या हुआ? अकारांत हुआ। तो बालकः बालकौ बालकाः, उसी तरह से लुनेसः लुनेसौ लुनेसाः। इसी तरह से आपका नाम जो है उसका कारक रचना आपको आना चाहिए पूरा, प्रथमा से लेकर संबोधन तक। तो ऐसा करें तो निश्चित रूप से आप अच्छे जानकार होंगे, अच्छा अभ्यास भी हो जाएगा आपका। तो चलिए, यहाँ पर शब्द आया है बंधु, तो बंधु की पंचमी लिखनी है। तो जैसे बंधु का रूप किसके हिसाब से बनेगा? बंधु का रूप बनेगा गुरु के अनुसार। तो गुरु का रूप बनता है गुरोह गुरुभ्याम गुरुभ्यः। इसी तरह से बंधु का रूप बनेगा बंधोह बंधुभ्याम बंधुभ्यः। हो गया। अब चतुर, चतुर का तात्पर्य होता है चार। इसका क्या लिखना है? इसका षष्ठी लिखना है। तो ध्यान दीजिएगा, जितने संख्यावाची शब्द हैं, एक कहते हैं तो एक का केवल और केवल एक वचन में रूप बनता है। दो कहते हैं तो दो का रूप जो है द्विवचन में बनता है। तीन कहते हैं तो तीन का रूप जो है केवल बहुवचन में बनता है। तीन या तीन से अधिक की जितनी संख्याएं उनके रूप केवल और केवल बहुवचन में बनेगा, एक वचन में या द्विवचन में इसके रूप नहीं बनेंगे। तो चतुर, ये इसका तात्पर्य चार, ये तीन से अधिक है, इसलिए इसके रूप जो है किसमें कहा गया है? षष्ठी में कहा गया है। तो एक वचन और द्विवचन में इसका रूप नहीं बनेगा। रूप किसमें बनेगा? रूप बनेगा बहुवचन में। तो इसके पुल्लिंग और स्त्रीलिंग रूप में, हाँ नपुंसकलिंग भी कहें तो उसमें भी, तो चतुर्नाम और चतुस्त्रीनाम ये इसके रूप बनेंगे। क्योंकि नपुन प्रथमा और द्वितीय नपुंसकलिंग का रूप अलग होता है और शेष रूप तृतीय से लेकर सप्तमी तक पुल्लिंग जैसे होते हैं, इसलिए इसके रूप क्या होंगे? चतुर्नाम, स्त्रीलिंग में चतुस्त्रीनाम, बस ये दो रूप ही इसके बनेंगे। किसमें? बहुवचन में। एक वचन और द्विवचन का जो खंड है ये क्या होगा? ये रिक्त रहेगा, इसमें कुछ लिखना नहीं है। अब आते हैं, आगे बढ़ते हैं। अगला शब्द है अदस। अदस शब्द का क्या लिखना है? नपुंसकलिंग। नपुंसकलिंग में रूप लिखना है। तो नपुंसकलिंग और पुल्लिंग दोनों का रूप एक जैसा बनेगा। और इसके क्या लिखना है? कौन सी विभक्ति? सप्तमी विभक्ति लिखना है। तो अदस शब्द का नपुंसकलिंग सप्तमी विभक्ति का रूप होता है अमिस्मिन, अमुयोह, अमीसु। तो इस तरह से जो विभिन्न शब्द जो हैं इनके शब्द रूप आप इस तरह से बना सकते हैं। इसके लिए अभ्यास करने की आवश्यकता होगी और जिस शब्द का जो वचन जो विभक्ति का रूप पूछा जाए केवल आपको वही लिखना है। पूरा सभी विभक्तियों के सभी वचनों के रूप लिखने की आवश्यकता नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला अभ्यास है क वर्ग, क वर्गम ख इति वर्गेन सह योजयत, अर्थात क वर्ग और ख वर्ग ये दो वर्ग यहाँ दिए जा रहे हैं। इन दोनों में कुछ शब्द दिए हुए हैं। आइए उन शब्दों को पहले देखते हैं। क वर्ग में जो दिए हुए शब्द हैं वे शब्द हैं सत्येन तपति, और इसके आगे ख वर्ग में जो शब्द दिया है वो है दारिद्र्यम। फिर क वर्ग में शब्द दिया है जागरिते नास्ति, इसके आगे ख वर्ग में है धन क्षयम, फिर परद्वेषात भवति और भयम। फिर क वर्ग में रक्षणाय भवति, ख वर्ग में दिया है रवि, क वर्ग में शब्द दिया है उद्योगे नास्ति और ख वर्ग में शब्द दिया है इसके आगे शक्ति। अब इनको क्या करना है? क वर्ग में जो दिए हुए शब्द हैं उनको ख वर्ग के साथ में क्या करना है? योजित करना है, अर्थात जोड़ी बनाना है, सही मिलान करना है। क्या क वर्ग के सामने जो शब्द दिए गए हैं वह सही है? ये आपको पहले देखना है। यदि सही नहीं है तब आपको इसको सही करना है। तब सही करने के लिए क्या करना पड़ेगा? अब ख खंड जो दिया है इसको हम यहाँ से विलोपित कर देंगे, हटा देंगे, और उसके बाद फिर क वर्ग के सामने हम लिखेंगे सही उत्तर।
अब सही उत्तर क्या होगा? सत्येन तपति। इसका सही उत्तर किसके साथ बनेगा? दारिद्र्यम के साथ बनेगा कि धन क्षयम के साथ बनेगा? भयम, रवि है और शक्ति, ये जो शब्द हैं इनमें से सत्येन तपति, हम पाठ पढ़े उसके आधार पर सत्येन तपति रवि है। तो अब क वर्ग जहां पर लिखा है सत्येन तपति उसके सामने एक खंड बनाए और वहां पर लिखें क्या? रवि है। सही उत्तर वाले खंड में लिखेंगे रवि है। अगला, जागरिते नास्ति, अर्थात जागृत रहने पर या सतर्क रहने पर नहीं होता है। क्या नहीं होता है? उत्तर क्या है? तो लिखेंगे भयम। सही उत्तर वाला खंड में लिखेंगे किसके, कहां पर? जागृत नास्ति के आगे भयम। इस तरह से आपको करते जाना है। अगला, परद्वेषात भवति। परद्वेषात अर्थात दूसरे से द्वेष करते हैं, इससे क्या होता है? उससे होता है धन क्षयम। सही उत्तर में लिखेंगे धन क्षयम। अगला, रक्षणाय भवति, रक्षा करने योग्य, रक्षा करने के लिए होता है। क्या होता है? शक्ति। शक्ति का प्रयोग जो है रक्षा करने के लिए होता है, होना चाहिए, तो इसलिए रक्षणाय भवति शक्ति ही। अब क्या बच गया? उद्योगे नास्ति। उद्योगे नास्ति के साथ में अब किसकी जोड़ी बनाना है, कौन सा बच गया है वो देख लीजिए, केवल एक बचा है और वो क्या है? वो है दारिद्र्यम। तो उद्योगे नास्ति दारिद्र्यम, तो ऐसा कर दीजिए, फिर हो गया ये। तो इस तरह से हम क वर्ग के साथ में जो ख वर्ग में जो गलत दिए थे, ध्यान दीजिएगा, क वर्ग को आपको परिवर्तित नहीं करना है, क वर्ग जो है वो यथावत रहेगा। ख वर्ग में जो उत्तर दिए हैं इनका क्रम आपको बदलना होगा। तो वैसा आप करते जाएंगे और फिर वहाँ सही उत्तर लिखिए और क वर्ग के सामने जो शब्द दिए हुए हैं, जो पद दिए हुए हैं, उनका उचित संबंध बना करके सही जोड़ी बनाओ या सही उत्तर जो है उसमें हम लिखते चले जाएंगे। इस तरह से हम उचित संबंध जोड़ पाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला अभ्यास है उदाहरणम अनुसृत्य, उदाहरणम अनुसृत्य अधोलिखित पदेषु प्रकृति प्रत्यय विभागम संयोगम कुरुत। अर्थात उदाहरण के अनुसार नीचे लिखे हुए पदों में प्रकृति अर्थात धातु और प्रत्यय के का विभाग करना है, उसको अलग करना है या संयोगम या जोड़ना है। विभाग मतलब अलग करना और संयोग मतलब जोड़ना। कुरुत करो, अर्थात नीचे जो शब्द दिए हुए हैं उनमें से धातु दिए हुए हैं और प्रत्यय दिए हुए हैं। कहीं पर इन्हें हमें जोड़ नहीं जोड़ा होगा तो जोड़ना है और जोड़ा हुआ होगा तो उसको क्या करना है, विभाग करना है, उन्हें अलग करना होगा।
यथा, यथा का मतलब होता है जैसे। एक उदाहरण दिया, क्या उदाहरण दिया? उदाहरण है जागरितम, यह शब्द है। अब ये जागरितम शब्द कैसे बना ये बता दिया। क्या बताया? जागृधन इति जागरितम। तो जैसे जागृधन त मिलकर के जागरितम बनता है, इसी तरह से और जो शब्द अभी दिए जाएंगे उन्हें हमें हल करना होगा। आइए आगे बढ़ते हैं। शब्द दिया हुआ है क्रीधनक्त। क्री धातु है, क्री का मतलब होता है करना, धनक्त को जोड़ें तब क्या बनेगा यहां पर? तब यहां पर बनता है क्रीतम। ध्यान दीजिएगा, अक्त प्रत्यय का प्रयोग जब होता है तब इसके जो रूप बनते हैं वो तीनों लिंगों में रूप बनते हैं। पुल्लिंग में भी रूप बनता है, स्त्रीलिंग में रूप बनता है और नपुंसक लिंग में रूप भी बनता है। जैसे जागृतम जो कहा गया है ये नपुंसक लिंग का रूप है। इसी तरह से इसका रूप कहीं पर आपको जागृता भी मिलेगा और कहीं जागृता भी मिलेगा। तो जागृतम नपुंसक लिंग का रूप है, जागृता पुल्लिंग का रूप है और जागृता ये स्त्रीलिंग का रूप है। तो क्रीधन त इति क्रीतम नपुंसक लिंग में, पुल्लिंग में कहेंगे तो क्रीतः, स्त्रीलिंग में कहेंगे तो क्रीता, ये तीनों बनेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहां पर पहले ही रिक्त स्थान दिया, अर्थात धातु क्या है ये हमको बताना है। फिर धन त बराबर छिन्न, अर्थात छिन्न में कौन सा धातु का योग करें, किस धातु के साथ में अक्ता प्रत्यय का योग करेंगे तो छिन्न बनेगा, यह पूछा गया है। तो यहां पर छिद धन त इति छिन्न, छिद मतलब काटना, तो छिद धातु है, छिद धन त इति छिन्न। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला शब्द है छी धन त। अब छी धातु और त प्रत्यय दोनों का योग करना है और दोनों का योग करके क्या बनता है ये लिखना है। तो छी धातु में त प्रत्यय का योग करते हैं तो दो रूप इसके बनते हैं, एक छीत बनता है और एक होता है क्षीण बनता है, और तीनों लिंगों में रूप बनता है। छीतम छीतः छीता ये रूप बनेगा, या क्षीणम क्षीणः क्षीणा ये रूप बनेंगे। तो छीतम बनेगा नपुंसकलिंग, छीतः बनेगा पुल्लिंग, छीता बनेगा यह स्त्रीलिंग। इसी तरह से क्षीणम नपुंसकलिंग, क्षीणः पुल्लिंग और क्षीणा यह स्त्रीलिंग के रूप बनेंगे।
चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला शब्द है धातु है वृद्ध वृद्ध धन। अब यहाँ पर प्रत्यय कौन से जोड़ें जिससे वृद्ध यह शब्द बने, ये कहा गया है। तो वृद्ध धातु धन त प्रत्यय इति वृद्ध। चलिए अगला है प्रति धन रिक्त स्थान फिर धन फिर त इति प्रतिष्ठितम, ये शब्द बना है। तो प्रतिष्ठितम शब्द बनाने के लिए प्रति का योग करना है, त का योग करना है और धातु कौन सा योग करना है ये पूछा जा रहा है। तो हम जानते हैं स्था धातु होता है, इसका तिष्ठ रूप बनता है। तो प्रति धन स्था धन त इति प्रतिष्ठितम। स्था मतलब ठहरना, तो प्रति धन स्था धन त इति प्रतिष्ठितम। तो प्यारे बच्चों, अभी हमने पाठ पढ़ा सुभाषितानि और साथ ही इस पाठ के जितने अभ्यास हैं उन सबको भी हमने हल किया। निश्चित रूप से आप पाठ को भली भांति समझे हैं और इस पाठ में जितनी नीति की बातें कही गई हैं, जितने सुभाषित वाक्य कहे गए हैं, जितनी अच्छी बातें कही गई हैं, उन सभी बातों को आप अपने जीवन में उतारेंगे और उनका पालन करेंगे, सुभाषित श्लोकों को याद करेंगे, यथा अवसर उसका प्रयोग करेंगे। पाठ के आधार पर जितने अभ्यास प्रश्न आपकी पाठ्य पुस्तक में हैं उनको हमने हल किया। आवश्यक नहीं कि इन अभ्यास प्रश्नों में जो प्रश्न दिए गए हैं उनमें से ही परीक्षाओं में पूछे जाएं। वहाँ से यदि पूछे जाएंगे तब तो आप लिख लेंगे, लेकिन यदि पाठ के भीतर से भी यदि प्रश्न पूछे जाएं तो चूंकि पाठ के भीतर के भी हमने विभिन्न पर्याय पदों को, विपर्यय पदों को, साथ ही विभक्ति रूपों को, संधि को, समास को, अर्थात व्याकरणिक तत्व जो हैं इन सबको हमने भली भांति समझा है। इसलिए निश्चित रूप से पाठ से संबंधित कोई भी प्रश्न यदि किसी भी परीक्षा में पूछा जाता है तो उसके उत्तर देने में आप समर्थ होंगे, ऐसा मैं उम्मीद करता हूं। तो चलिए हम अब अगले पाठ मिलेंगे, तब तक के लिए सर्वेभ्यो नमो नमः। चलिए आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला अभ्यास है क वर्ग, क वर्गम ख इति वर्गेन सह योजयत, अर्थात क वर्ग और ख वर्ग, ये दो वर्ग यहाँ दिए जा रहे हैं। इन दोनों में कुछ शब्द दिए हुए हैं। आइए उन शब्दों को पहले देखते हैं। क वर्ग में जो दिए हुए शब्द हैं वे शब्द हैं सत्येन तपति, और इसके आगे ख वर्ग में जो शब्द दिया है वो है दारिद्र्यम, फिर क वर्ग में शब्द दिया है जागृते नास्ति, इसके आगे ख वर्ग में है धन क्षयम, फिर परद्वेषात भवति और भयम। फिर क वर्ग में रक्षणाय भवति, ख वर्ग में दिया है रवि, क वर्ग में शब्द दिया है उद्योगे नास्ति और ख वर्ग में शब्द दिया है इसके आगे शक्ति। अब इनको क्या करना है, क वर्ग में जो दिए हुए शब्द हैं उनको ख वर्ग के साथ में क्या करना है, योजित करना है, अर्थात जोड़ी बनाना है, सही मिलान करना है। क्या क वर्ग के सामने जो शब्द दिए गए हैं वह सही है, ये आपको पहले देखना है। यदि सही नहीं है तब आपको इसको सही करना है। तब सही करने के लिए क्या करना पड़ेगा, अब ख खंड जो दिया है इसको हम यहाँ से विलोपित कर देंगे, हटा देंगे, और उसके बाद फिर क वर्ग के सामने हम लिखेंगे सही उत्तर। अब सही उत्तर क्या होगा, सत्येन तपति। इसका सही उत्तर किसके साथ बनेगा, दारिद्र्यम के साथ बनेगा कि धन क्षयम के साथ बनेगा, भयम, रवि है और शक्ति, ये जो शब्द हैं इनमें से सत्येन तपति, हम पाठ पढ़े उसके आधार पर सत्येन तपति रवि है। तो अब क वर्ग जहां पर लिखा है सत्येन तपति उसके सामने एक खंड बनाए और वहां पर लिखें क्या, रवि है। सही उत्तर वाले खंड में लिखेंगे रवि है। अगला जागृते नास्ति, अर्थात जागृत रहने पर या सतर्क रहने पर नहीं होता है। क्या नहीं होता है, उत्तर क्या है, तो लिखेंगे भयम। सही उत्तर वाला खंड में लिखेंगे किसके, कहां पर, जागृत नास्ति के आगे भयम। इस तरह से आपको करते जाना है। अगला परद्वेषात भवति, परद्वेषात अर्थात दूसरे से द्वेष करते हैं, इससे क्या होता है, उससे होता है धन क्षयम। सही उत्तर में लिखेंगे धन क्षयम। अगला रक्षणाय भवति, रक्षा करने योग्य, रक्षा करने के लिए होता है। क्या होता है, शक्ति। शक्ति का प्रयोग जो है रक्षा करने के लिए होता है, होना चाहिए, तो इसलिए रक्षणाय भवति शक्ति ही। अब क्या बच गया, उद्योगे नास्ति। उद्योगे नास्ति के साथ में अब किसकी जोड़ी बनाना है, कौन सा बच गया है वो देख लीजिए, केवल एक बचा है और वो क्या है, वो है दारिद्र्यम। तो उद्योगे नास्ति दारिद्र्यम, तो ऐसा कर दीजिए, फिर हो गया ये। तो इस तरह से हम क वर्ग के साथ में जो ख वर्ग में जो गलत दिए थे, ध्यान दीजिएगा, क वर्ग को आपको परिवर्तित नहीं करना है, क वर्ग जो है वो यथावत रहेगा। ख वर्ग में जो उत्तर दिए हैं इनका क्रम आपको बदलना होगा। तो वैसा आप करते जाएंगे और फिर वहाँ सही उत्तर लिखिए और क वर्ग के सामने जो शब्द दिए हुए हैं, जो पद दिए हुए हैं, उनका उचित संबंध बना करके सही जोड़ी बनाओ या सही उत्तर जो है उसमें हम लिखते चले जाएँगे। इस तरह से हम उचित संबंध जोड़ पाएँगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला अभ्यास है उदाहरणम अनुसृत्य उदाहरणम अनुसृत्य अधोलिखित पदेषु प्रकृति प्रत्यय विभागम संयोगम कुरुत। अर्थात उदाहरण के अनुसार नीचे लिखे हुए पदों में प्रकृति अर्थात धातु और प्रत्यय के का विभाग करना है, उसको अलग करना है या संयोगम या जोड़ना है। विभाग मतलब अलग करना और संयोग मतलब जोड़ना। कुरुत करो, अर्थात नीचे जो शब्द दिए हुए हैं उनमें से धातु दिए हुए हैं और प्रत्यय दिए हुए हैं। कहीं पर इन्हें हमें जोड़ नहीं जोड़ा होगा तो जोड़ना है और जोड़ा हुआ होगा तो उसको क्या करना है, विभाग करना है, उन्हें अलग करना होगा। यथा, यथा का मतलब होता है जैसे। एक उदाहरण दिया, क्या उदाहरण दिया? उदाहरण है जागरितम, यह शब्द है। अब ये जागरितम शब्द कैसे बना ये बता दिया। क्या बताया? जागृधनक्त इति जागरितम। तो जैसे जागृधनक्त मिलकर के जागरितम बनता है, इसी तरह से और जो शब्द अभी दिए जाएँगे उन्हें हमें हल करना होगा। आइए आगे बढ़ते हैं। शब्द दिया हुआ है क्रीधनक्त। क्री धातु है, क्री का मतलब होता है करना, धनक्त को जोड़ें तब क्या बनेगा यहां पर? तब यहां पर बनता है क्रीतम। ध्यान दीजिएगा, अक्त प्रत्यय का प्रयोग जब होता है तब इसके जो रूप बनते हैं वो तीनों लिंगों में रूप बनते हैं। पुल्लिंग में भी रूप बनता है, स्त्रीलिंग में रूप बनता है और नपुंसक लिंग में रूप भी बनता है। जैसे जागृतम जो कहा गया है ये नपुंसक लिंग का रूप है। इसी तरह से इसका रूप कहीं पर आपको जागृता भी मिलेगा और कहीं जागृता भी मिलेगा। तो जागृतम नपुंसक लिंग का रूप है, जागृता पुल्लिंग का रूप है और जागृता ये स्त्रीलिंग का रूप है। तो क्रीधन त इति क्रीतम नपुंसक लिंग में, पुल्लिंग में कहेंगे तो क्रीतः, स्त्रीलिंग में कहेंगे तो क्रीता, ये तीनों बनेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहां पर पहले ही रिक्त स्थान दिया, अर्थात धातु क्या है ये हमको बताना है। फिर धन त बराबर छिन्न, अर्थात छिन्न में कौन सा धातु का योग करें, किस धातु के साथ में अक्ता प्रत्यय का योग करेंगे तो छिन्न बनेगा, यह पूछा गया है। तो यहां पर छिद धन त इति छिन्न, छिद मतलब काटना, तो छिद धातु है, छिद धनुक्त इति छिन्न। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला शब्द है छी धनुक्त। अब छी धातु और त प्रत्यय दोनों का योग करना है और दोनों का योग करके क्या बनता है ये लिखना है। तो छी धातु में त प्रत्यय का योग करते हैं तो दो रूप इसके बनते हैं, एक छीत बनता है और एक होता है क्षीण बनता है, और तीनों लिंगों में रूप बनता है। छीतम छीतः छिता ये रूप बनेगा, या क्षीणम क्षीणः क्षीणा ये रूप बनेंगे। तो छीतम बनेगा नपुंसकलिंग, छीतः बनेगा पुल्लिंग, छीता बनेगा यह स्त्रीलिंग। इसी तरह से क्षीणम नपुंसकलिंग, क्षीणः पुल्लिंग और क्षीणा यह स्त्रीलिंग रूप बनेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला शब्द है, धातु है वृद्ध, वृद्ध धन। अब यहां पर प्रत्यय कौन से जोड़ें जिससे वृद्ध यह शब्द बने, ये कहा गया है। तो वृद्ध धातु धन त प्रत्यय इति वृद्ध। चलिए अगला है प्रति धन रिक्त स्थान फिर धन फिर त इति प्रतिष्ठितम, ये शब्द बना है। तो प्रतिष्ठितम शब्द बनाने के लिए प्रति का योग करना है, त का योग करना है और धातु कौन सा योग करना है ये पूछा जा रहा है। तो हम जानते हैं स्था धातु होता है, इसका तिष्ठ रूप बनता है। तो प्रति धन स्था धन त इति प्रतिष्ठितम, स्था मतलब ठहरना, तो प्रति धन स्था धन त इति प्रतिष्ठितम। तो प्यारे बच्चों, अभी हमने पाठ पढ़ा सुभाषितानि और साथ ही इस पाठ के जितने अभ्यास हैं उन सबको भी हमने हल किया। निश्चित रूप से आप पाठ को भली भांति समझे हैं और इस पाठ में जितनी नीति की बातें कही गई हैं, जितने सुभाषित वाक्य कहे गए हैं, जितनी अच्छी बातें कही गई हैं, उन सभी बातों को आप अपने जीवन में उतारेंगे और उनका पालन करेंगे, सुभाषित श्लोकों को याद करेंगे, यथा अवसर उसका प्रयोग करेंगे। पाठ के आधार पर जितने अभ्यास प्रश्न आपकी पाठ्य पुस्तक में हैं उनको हमने हल किया। आवश्यक नहीं कि इन अभ्यास प्रश्नों में जो प्रश्न दिए गए हैं उनमें से ही परीक्षाओं में पूछे जाएं। वहाँ से यदि पूछे जाएंगे तब तो आप लिख लेंगे, लेकिन यदि पाठ के भीतर से भी यदि प्रश्न पूछे जाएं तो चूंकि पाठ के भीतर के भी हमने विभिन्न पर्याय पदों को, विपर्यय पदों को, साथ ही विभक्ति रूपों को, संधि को, समास को, अर्थात व्याकरणिक तत्व जो हैं इन सबको हमने भली भांति समझा है। इसलिए निश्चित रूप से पाठ से संबंधित कोई भी प्रश्न यदि किसी भी परीक्षा में पूछा जाता है तो उसके उत्तर देने में आप समर्थ होंगे, ऐसा मैं उम्मीद करता हूं। तो चलिए हम अब अगले पाठ मिलेंगे, तब तक के लिए सर्वेभ्यो नमो नमः।